हेलो दोस्तों, मैं ललित और आप देख रहे हैं all book solution YouTube channel. बहुत बहुत welcome. आज का जो टॉपिक है most important article Indian constitution. ये रिपीटेड क्वेश्चन जो ऐसा आर्टिकल जो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है और अनकमिंग एग्जाम में भी यही पूछे जाएंगे। तो चलिए आइए वीडियो को शुरुआत करते हैं। यदि आप इस चैनल पर आप नए देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। तो क्वेश्चन नंबर वन से शुरुआत करते हैं। Union territory and part one, मतलब आर्टिकल फोर से फोर, वन से फोर्थ के बीच में आता है। यूनियन नेम और इस टेरिटरी कौन सा आर्टिकल में आता है? आर्टिकल नंबर वन पे। और एडमिशन और establishment of new state, new state का इस्टेब्लिशमेंट किसमें कौन सा आर्टिकल में आता है? आर्टिकल नंबर टू पे, ठीक है। और न्यू स्टेट ऑफ फॉर्मेशन और बाउंड्री, बाउंड्री कौन है? आर्टिकल थ्री। आर्टिकल फाइव से अलेवन में क्या आता है? Citizenship part two, part two याद रखिएगा, ठीक है। सिटीजनशिप ऑफ इंडिविजुअल किस में आता है? ये आर्टिकल फाइव में आता है। और fundamental rights पार्ट थ्री किस में आता है? आर्टिकल ट्वेल्व से ट्वेंटी थर्टी फाइव के बीच में आता है। और आर्टिकल फोर्टीन से एटीन क्या आता है? राइट टू इक्वलिटी। ये है आपका क्वेश्चन, ये याद रखिए, इस सबसे तुलना में ये इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन वाला है, ठीक। और नेक्स्ट देखते हैं आर्टिकल फोर्टीन, आर्टिकल फोर्टीन किस किस लिए आता है? राइट टू इक्वलिटी के लिए, इक्वलिटी बिफोर लॉ, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखेंगे आर्टिकल fifteen, आर्टिकल fifteen discrimination on caste religion caste, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आर्टिकल फिफ्टीन। आर्टिकल सिक्सटीन देखते हैं, equality in the case of public employment, ठीक, केस होता है। और आर्टिकल सेवनटीन, आर्टिकल सेवनटीन में देखेंगे एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, और छुआछूत जो होता है उसके लिए आर्टिकल सेवनटीन होता है। आर्टिकल एटीन को देखें, एबोलिशन ऑफ टाइटल्स के रिलेटेड देखते हैं, सबका अलग अलग टाइटल है उस तरह। राइट टू फ्रीडम कौन सा आर्टिकल में आता है? आर्टिकल उन्नीस से लेके आर्टिकल बाईस के बीच में। और right to respect the conviction for offences कौन सा आर्टिकल में आता है? आर्टिकल ट्वेंटी में आता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं राइट टू पर्सनल लिबर्टी और लाइफ, ये कौन सा आर्टिकल में आता है? आर्टिकल ट्वेंटी वन में। और राइट टू एजुकेशन, ये देखिएगा एजुकेशन जो हम लोग कर रहे हैं वो किसमें आर्टिकल, आर्टिकल ट्वेंटी वन ए में याद रखिएगा। Protect, protection against arrest detention article बाईस। आर्टिकल तेईस से चौबीस आता है right to against exploitation. Article तेईस में आता है राइट अगेंस्ट ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ठीक है। और प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड लेबर कौन सा आर्टिकल में आता है? आर्टिकल चौबीस में आता है। और right, right to religion, religion का जो होता है वो कौन सा? पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक। Freedom to manage the religion affair कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल छब्बीस में। राइट टू एजुकेशन और कल्चर कौन सा आर्टिकल? उनतीस से लेकर तीस तक बीच में। और राइट और होता है एक safeguarding interest of minorities कौन सा आर्टिकल में? आर्टिकल उनतीस में, ठीक है। आइए next, right to minorities for institution, ये कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल थर्टी। इनको आपको याद करना है, ठीक है, इनको याद करना, अच्छे तरह से याद करना, ये रिपीटेड क्वेश्चन ही सोचिए। और एसएससी के जितने भी एग्जाम है अब तक में यही सब आर्टिकल अंतर पूछते हैं, कहीं भी क्वेश्चन कहीं से भी उठा के देख लीजिए, कोई S S C G L C H S L कोई भी कहीं से भी क्वेश्चन उठा कर देख लीजिए प्रीवियस ईयर का, आपको ये आर्टिकल मिल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करते रहिएगा, छोड़िए नहीं, वीडियो को लाइक कर शेयर जरूर कीजिए। शेयर करने से मुझे वो मोटिवेट मिलती है, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं सोल ऑफ indian constitution कौन सा आर्टिकल में, आर्टिकल 32। और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडीज किसमें आता है, रेमेडी, ये याद रखिएगा, रेमेडीज ये पूछा गया है आर्टिकल 32 में। रिपीटेड क्वेश्चन को मैं सर्कल कर रहा हूँ, ठीक है। आर्टिकल 36 से 51 ये कौन सा आर्टिकल माना, डायरेक्टिव प्रिंसिपल डीपीएसपी जिसको बोलता है, directive principle of state policy part 4, ये 36 से गाउन, ये भी रिपीटेड है आपके लिए। और लास्ट वन है इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड, कौन सा आर्टिकल में आता है, आर्टिकल 39 ए, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत ये कौन सा आर्टिकल में है, आर्टिकल 40 के तहत है। और living wage of for worker के लिए किसके आर्टिकल 43 में है। यूनिफॉर्म सिविल कोड कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल 44 में है। फ्रीडम और कंपलसरी एजुकेशन कौन सा आर्टिकल, आर्टिकल 45 में है। Free and compulsory education, free compulsory education किसके लिए, चिल्ड्रन के लिए, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है आपके लिए, ये आर्टिकल 45। ये जितना भी आर्टिकल मैंने आपको बताया सब आपको याद कर लेना है, एक भी नहीं छोड़ना, और एग्जाम को सब सारा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आना, ठीक है। यहाँ से सब चीज़ आपको मिल जाएगा। मैथ का वीडियो कुछ दिन बाद आने वाला, कंपटीशन क्लासेस फ्री, बिल्कुल फ्री, नो पेड, कोई पेड क्लास नहीं होगा, बिल्कुल फ्री। यूट्यूब में आप दूसरे कंटेंट, यहाँ कंटेंट, यहाँ बेस्ट अप्रोच दिखा जाएगा, कहीं से भी बेस्ट अप्रोच, सबसे शॉर्ट, सोचिए तो एक तरह से शॉर्ट, ठीक। तो वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, फ्रेंड के सर्कल में जाकर बताएं कि ये एक चैनल है जो फ्री एजुकेशन दिया जाता है, ठीक है। यहाँ इससे प्लेटफॉर्म बना ही गया है, जीके से लेकर रीजनिंग मैथ सारा आपको दिया जाएगा। कुछ दिन बाद अपलोड की जाएगी ये वीडियो सारा, बिल्कुल टाइप वाइज और चैप्टर वाइज और ईयर वाइज, किस तरह का क्वेश्चन पूछते हैं, किस तरह का टाइप होता है, सब चीज़ डिटेल एनालिसिस में करूँगा आपके लिए। तो चैनल के साथ जुड़े रहिए और अधिक से अधिक जोड़ने की कोशिश करें। तो धन्यवाद, थैंक यू।